ओम नमः शिवाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं pashupati vrat के बारे में। pashupati vrat एक ऐसा चमत्कारिक व्रत है जिसे करने से आपके सारे जितने भी दुख, कष्ट, परेशानियां हैं वो तुरंत एक झटके में ख़त्म होगी। जी हाँ दोस्तों, pashupati vrat एक बहुत ही ज़्यादा चमत्कारिक व्रत है और बहुत ही सरल व्रत है। बस सिर्फ और सिर्फ आपको इसमें श्रद्धा भाव रखना है और भक्ति भाव रखना है और विश्वास रखना है। तो दोस्तों चलिए हम जानते हैं सबसे पहले कि pashupati vrat किसको किसको रखना चाहिए। तो दोस्तों pashupati vrat कोई भी रख सकता है, महिला हो, पुरुष हो या फिर कन्याएं हो, ठीक है। ये व्रत क्यों रखा जाता है? ये व्रत आप किसी भी, जैसे आपको किसी भी तरह की परेशानी है, ठीक है, जैसे कि घर, मकान, बंगला या फिर किसी, किसी भी तरह के, जैसे बच्चे की शादी नहीं हो रही है, तो मतलब ये है कि आपको किसी भी परेशानी हो, कोई भी परेशानी हो, लग रहा हो कि कैसे निवारण होगा इसका, आप पशुपतिनाथ व्रत रखिए, श्रद्धा भाव से रखिए और देखिए फिर क्या चमत्कार होता है। तो चलिए हम जानते हैं सबसे पहले कि व्रत आपको कब से शुरू करें, ठीक है। तो दोस्तों आप इस व्रत को किसी भी सोमवार से शुरू कर सकते हैं, शुक्ल पक्ष हो या कृष्ण पक्ष, कभी भी किसी भी सोमवार से आप इस व्रत को शुरू कर सकते हैं। व्रत जो है वो कब नहीं करना चाहिए? तो दोस्तों यदि आप बीमार हैं, आप दवाइयाँ लेते हैं, तो आप इस व्रत को मत करिए, ठीक है दोस्तों। pashupati vrat जो होता है, व्रत कैसे करते हैं, ठीक है, अब हम जानते हैं कि व्रत जो है वो हम कैसे करें। तो पशुपतिनाथ व्रत सोमवार को आरंभ किया जाता है, इसे आप किसी भी महीने से शुरू कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। ये व्रत पांच सोमवार का होता है। आखिरी सोमवार यानी कि पांचवें सोमवार पे आपको इसका उद्यापन करना होता है, ठीक है दोस्तों। जिस सोमवार में आप इस व्रत की शुरुआत करें, यानी कि जिस सोमवार से आप इस व्रत को शुरू कर रहे हैं, आपको क्या करना है, उस दिन आपको सुबह स्नान आदि करके स्वस्थ स्वच्छ वस्त्र जो है वो धारण करने हैं और आपको शिव मंदिर जाना है जहाँ पर पूरा शिव परिवार हो। दोस्तों पूजा की थाली में आपको शिव जी महाराज की पसंद की चीज़ें ले जानी है, जैसे कि बेलपत्र, धतूरा, ठीक है, हो सके तो भांग मिल जाए तो भांग ले लीजिए और गंगा जल ले लीजिए और पुष्प हो गए, धूप हो गई। आपको पंचामृत लेकर जाना है। पंचामृत में जैसे कि दूध, दही, शक्कर हो गया, शहद हो गया और मेवा ले सकते हैं, ठीक है। आपको इन सभी चीज़ों को मिलाकर पंचामृत बनाना है। वो आपको क्या करना है, आपको पंचामृत से अभिषेक करना है, ठीक है, शिव, शिवलिंग पर। ओके फ्रेंड्स, आपको पूरी भक्ति भाव से पूजा करनी है, ठीक है फ्रेंड्स। आपको सुबह ये करना है। अब आपको क्या करना है, आप वही थाली जो थाली आप सुबह लेकर गए थे, आपको क्या करना है, आपको वो लेकर आनी है और अपने घर के मंदिर पर रख देनी है। अब आपको दोस्तों क्या करना है, अब आपको शाम को, ठीक है, शाम के समय जब जो सूर्य ढलता है उससे पहले आपको जाना है शिव मंदिर, वही थाली लेकर जो थाली आप लेकर आए थे सुबह, जो आपने मंदिर पे रखी थी, वही थाली लेकर आपको शिव मंदिर फिर से जाना है एक बार, ठीक है। दोस्तों शाम को जब आप शिव मंदिर जाएं तो आपको स्नान आदि करके जाना है फिर से, ठीक है दोस्तों। आपको क्या करना है, शिव मंदिर वही थाली लेकर जानी है, ठीक है, जो आप सुबह लेकर आए थे वही थाली आपको लेकर जानी है। उसमें आपको छः दिए रखने हैं, ठीक है, कितने दिए, छः दिए रखने हैं। और आपको जो भी आपने मीठे में जो बनाया है, मीठे में आप कुछ भी बना सकते हैं, ठीक है, आपको वो लेकर जाना है। जैसे आपने मखाने की खीर बना ली, ठीक है, साबूदाने की खीर बना ली, कुछ भी आप थोड़ा सा मीठे में लेकर जाएं वहाँ पर। आपको क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले आपको छः दिए लेकर जाने हैं और मीठे में जो आप बना कर ले जा रहे हैं वो लेकर जाना है, ठीक है। आपको जो छः दिए आप लेकर गए हैं वहाँ पर सबसे पहले आप पूजा कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है कि वो जो छः दिए आप लेकर गए हैं उसमें से पांच दिए आप वहीं पर रख दीजिए शिवलिंग के पास, ठीक है। और फिर उसके बाद जो आप मीठे में लेकर गए हैं उसके आपको तीन हिस्से करने हैं, ठीक है। जो मीठे में आप लेकर गए हैं उसके आपको तीन हिस्से करने हैं, ठीक है। दो हिस्सा आप वहीं शिवलिंग के पास ही छोड़ दीजिए और जो एक हिस्सा है वो आप अपनी थाली में ले आइए। एक हिस्सा यानी कि मीठे का एक हिस्सा लेकर आना है प्रसाद में, और जो एक दिया बचा है वो भी आपको थाली के साथ लेकर आना है अपने घर पे, ठीक है। अब क्या करना है, अब जब आप घर पे आए, ठीक है, जब आप घर पे आए, और हाँ एक चीज़ ध्यान रखिए, जो आप पांच दिए वहाँ पर रख रहे हैं शिवलिंग के पास उसे आपको जलाना है, ठीक है, वहीं जलाकर आपको दीपक रख देने हैं पांच। और जो आप एक दिया लेकर आ रहे हैं घर पे, थाली में एक दिया और जो प्रसाद, ठीक है, दिया को जो मंदिर से जलाकर मत लाइए, क्योंकि अगर मंदिर से जलाकर लाएंगे तो फिर वो रास्ते में बुझ जाएगा, जो कि अच्छी बात नहीं है, ठीक है। आपको दिया ऐसे ही घर पर लाना है। और जब आप घर में एंटर होते हैं, ठीक है, यानी कि घर घर का जो मेन डोर होता है वहाँ पर आपको राइट हैंड साइड पर, ठीक है, आपको राइट हैंड साइड पर आपको वो दिया जो आप लेकर आए हैं थाली में वो उसको आपको जलाना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहती हूँ जो शायद मुझे पहले ही बतानी थी चाहिए, वो ये है कि ये जो आप व्रत कर रहे हैं, ठीक है, आपको सुबह जब आप शुरुआत कर रहे हैं इस व्रत की तो आपको सुबह संकल्प लेना है वहीं पर शिवलिंग के पास, और आपको क्या करना है, आपको अपनी इच्छा प्रकट करनी है। क्योंकि देखिए जब तक हम इच्छा अपनी प्रकट नहीं करेंगे तब तक कैसे आ, मतलब हमारा व्रत पूरा होएगा, ठीक है। आपको अपनी इच्छा वहीं पर शिवलिंग पर आ, संकल्प लेना है कि हम इस मनोकामना के लिए ये व्रत रख रहे हैं, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको एक बार ही संकल्प लेना है, आपको बार बार संकल्प नहीं लेना है, बस एक बार ही संकल्प लेना है, ठीक है फ्रेंड। दोस्तों वो जो दिया है वो आपको घर के राइट हैंड साइड पे रख देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद जो आप प्रसाद लाए हैं एक हिस्सा, ठीक है, उसे आपको ग्रहण करना होगा, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहती हूँ, इस व्रत में, पशुपतिनाथ व्रत में एक ये चीज़ है कि आपको नमक का सेवन नहीं करना है, बिल्कुल भी आपको नमक और अन्य जो है वो बिल्कुल भी नहीं खाना है, जैसे कि पूड़ियाँ हो गई, ठीक है, और मतलब पराठा वगैरह हो गया, आपको ये नहीं खाना होता है और नमक भी आपको नहीं खाना होता है, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हैं, आप जो वो प्रसाद लाए हैं उसे आप ग्रहण करिए, जो एक हिस्सा लाए हैं उसे ग्रहण करिए। उसके बाद आप कुछ भी खा सकते हैं, जैसे कि फ्रूट्स हो गए, जो मौसमी फल होते हैं वो खा सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और आप दूध से बनी कोई चीज़ खा सकते हैं, जैसे कि मखाने की खीर हो गई, हलवा हो गया, आलू का जो हलवा होता है वो खा सकते हैं, ठीक। मूंगफली का हलवा अगर आप बना सकते हैं, ठीक है, तो आप वो खा सकते हैं। यानी कि ये है कि आपको खाना क्या नहीं है, आपको नमक नहीं खाना है और कोई भी अन्न नहीं खाना है, ठीक है। एक चीज़ का आप, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आपको सिर्फ जितना हो सके आपको मीठा ही खाना है, ठीक है, नमक और उसका सेवन बिल्कुल नहीं करना। चलिए अब जान लेते हैं कि उद्यापन की विधि क्या होती है। उद्यापन भी बहुत ही सरल है दोस्तों। जैसे आप चार सोमवार में व्रत करते आ रहे हैं, पूजा करते आ रहे हैं, वैसे ही आपको उद्यापन यानी कि पांचवें बार में जो सोमवार आएगा उसमें भी आपको आपको पूजा वैसे ही करनी है सुबह, और आपको उद्यापन करना होगा, ठीक है। पांचवें दिन जो होता है उद्यापन होता है, उसमें आपको क्या करना है दोस्तों, उस दिन आपको सुबह पूजा जैसे आप करते थे वैसे ही आपको करनी है। इस दिन आपको क्या करना है, शाम को, शाम के समय आपको 108 बेल्व पत्र चढ़ाने हैं ओम नमः शिवाय के, मतलब ओम नमः शिवाय आपको मंत्र जो है वो चैंट करता जा, करते जाना है और ओम नमः शिवाय मंत्र चैंट करते करते आपको बेल्व पत्र जो है 108 चढ़ाते जाना है, ठीक है। और आपको एक नारियल लेकर जाना है, उसमें आपको पांच बार मौली जो है लपेटनी है और अपनी मनोकामना बोलनी है, ठीक है। क्या करना है, एक नारियल लेना है, उसमें आपको पांच बार आपको मौली लपेटनी है। मौली यानी कि जो लाल कलर का पूजा का धागा होता है उसे आपको लपेटना है और अपनी मनोकामना बोलनी है कि आप किस मनोकामना से इस व्रत को आपने धारण किया है, ठीक है। और बस आपको वहीं पर शिवलिंग पर चढ़ा देना है। और उसके बाद आपको दोस्तों गरीबों में कुछ बांटना होगा। आप चाहें तो एक गरीब को भी दे सकते हैं। आपको सीधा निकालना है, सीधा यानी कि आप आलू दे सकते हैं, ठीक है, आप दान में मतलब कि आपको चावल दे सकते हैं आप, ठीक है, रुमाल दे सकते हैं, कुछ भी मतलब जो भी आपकी श्रद्धा है आप उस हिसाब से कुछ भी दान कर सकते हैं। दान आप किसी को, किसी गरीब को कर सकते हैं, किसी पंडित को भी दे सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर करिएगा और कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइएगा। और अगर आपकी कोई भी क्वेरी डाउट होता है, ठीक है, तो आप हमें कमेंट्स में ज़रूर पूछिएगा। मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय माता दी दोस्तों।